सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं आपके प्यारे से चैनल JR College में, जो कि स्पेशली डेडिकेटेड है हमारे प्यारे से बच्चों के लिए जो कि कॉलेज के बच्चे हैं, ठीक है। सो, जैसा कि आपको पता है, हमने ऑलरेडी आपको बताया था कि हम एक नया और एक फ्रेश बैच शुरू करने जा रहे थे हमारे ट्वेल्थ के बच्चों के लिए और तो और हमारे इलेवेंथ के बच्चों के लिए, ठीक है। सो आज से मैं उसकी शुरुआत करने आ गया हूं, ठीक है। So this is the very first lecture of the very first lesson of your 12th biology, जिसका क्या नाम है, that is reproduction in lower and higher plant, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको अपने इंट्रोडक्टरी लेक्चर में बताया था कि कुछ चीजें, ठीक है, कुछ लेसन्स के मैंने आप लोगों को नाम बताए थे और किन किन लेसन्स को हम लोग को पढ़ना है, ठीक है, किन किन लेसन मतलब क्या, कौन कौन से लेसन्स, कितने सारे लेसन्स आपके 12th biology के सेशन में है और सारे के सारे इंपॉर्टेंट लेसन है, ठीक है। सो आज से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा फर्स्ट लेसन, ठीक है। सो let's start करते हैं ये जर्नी, ये जर्नी हमारे बायोलॉजी की, हमारे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की, जो कि हमें ये करना है कि हमें अपना ट्वेल्थ का जो बायोलॉजी है वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग बनाना है, ठीक है। सो आप मेरे साथ बने रहिए पूरे के पूरे सेशन के थ्रू। I will, uh, मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि हर एक चीज आपको समझ में आने वाली है, ठीक है। सो ये एक इंट्रोडक्टरी लेक्चर होगा, ये थोड़ा सा Introduction होगा इस लेसन के बारे में। हम लोग लेसन में क्या क्या पढ़ने वाले हैं उसकी बात करेंगे, फिर थोड़ा सा हम लोग Introduction लेंगे एसेक्सुअल Reproduction और सेक्सुअल Reproduction के बारे में, ठीक है, चलेगा। ओके, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं कि हमारा जो JR Tutorials का एप्लीकेशन है उसे जरूर से डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर के ऊपर जाके। क्यों? क्योंकि भैया उसके ऊपर आपको बहुत सारे नोट्स मिलने वाले हैं। ये जो नोट्स आप पढ़ने वाले हो ना, लेसन बाय लेसन आपको नोट्स वहां पे मिल जाएंगे, सही है। तो ये जाके अपना जो एप्लीकेशन है वो जरूर से डाउनलोड करना। और तो और आपके जो छोटे भाई बहन है, जो टेंथ स्टैंडर्ड ट्वेल्थ जो छोटे भाई बहन है, उनके लिए भी बहुत सारे कोर्सेज आने वाले, बहुत सारे क्विजेस, जो टेस्ट पेपर्स हैं वो भी उसके ऊपर आएंगे, तो जरूर से डाउनलोड कर लेना, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट एप्लीकेशन है। और तो और अगर आपको मुझसे कनेक्ट होना है, अगर आप मुझसे कुछ बातें करना चाहते हो, मुझसे कोई डाउट पूछना चाहते हो, या फिर मुझे अप्रिशिएट करना चाहते हो कि सर आपके लेक्चर्स बहुत अच्छे, तो आप डायरेक्टली मेरे Instagram पे आके मुझे फॉलो और मैसेज कर सकते हो। चलेगा, स्टार्ट करें। तो आज हम लोग मेनली डिस्कस करेंगे इस लेसन के ओवरव्यू के बारे में कि इस लेसन में हम लोग को पढ़ना क्या क्या है, कैसे कैसे पढ़ना है, स्टेप्स क्या क्या है इस लेसन के अंदर, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अपन इस लेसन के ओवरव्यू के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि Reproduction होता क्या है, ठीक है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि Reproduction का आखिरकार मतलब क्या होता है, फिर Reproduction कितने प्रकार के होते हैं, हम लोग ने बचपन से पढ़ा हुआ है। Reproduction दो टाइप्स के होते हैं, एक है एसेक्सुअल Reproduction, ठीक है, एसेक्सुअल Reproduction जिसमें मेनली एक पेरेंट इन्वॉल्व होता है, ठीक है, मेनली, हाँ, कभी कभी ऐसा भी कुछ एक्सेप्शन देखने के लिए मिलते हैं कि एसेक्सुअल Reproduction में भी दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं। मैं आप लोग को एग्जांपल के साथ समझाऊंगा आगे चल के। फिर दूसरा होता है सेक्सुअल Reproduction, ठीक है, जिसके अंदर मेनली दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं। अब देखो यहाँ पे भी मैं मेनली कह रहा हूं क्योंकि कभी-कभी ऐसा भी होता है, कुछ ऐसे भी एक्सेप्शन है जहां पे एक ही पेरेंट से सेक्सुअल Reproduction हो जाती है, सही है। तो वो भी मैं आप लोगों को एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगा, ठीक है। तो Reproduction आपके दो पार्ट में डिवाइड होते हैं, एक एसेक्सुअल Reproduction और एक सेक्सुअल Reproduction. सिंपल सी बात है, ठीक है। उसके बाद इस सेक्सुअल Reproduction को हमको थोड़ा सा ज्यादा डिटेल में पढ़ना है इस लेसन में। एसेक्सुअल Reproduction हमको ज्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है। कुछ फ्रेगमेंटेशन है, बडिंग है, बाइनरी फिशन है, छोटे छोटे टॉपिक्स है, उनको ही हम लोग कवर करेंगे। ये इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इस लेसन से। ज्यादातर इंपॉर्टेंट जो लेसन है वो ज्यादातर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो कहां से आए हैं, आपके सेक्सुअल Reproduction वाले पार्ट से आए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग सेक्सुअल Reproduction एकदम डीपली जानेंगे कि आखिरकार ये होता क्या है, कैसे, इसके अंदर कौन-कौन सी चीजें लगती है। उसके बाद हम लोग अब देखो सेक्सुअल Reproduction में ना, जैसे आप लोग ने बचपन से पढ़ा होगा कि एक मेल होता है और एक फीमेल होते हैं, ठीक है। उसके अंदर गैमेट बनेगा, गैमेट का फ्यूजन होगा और फिर आगे चल के एक बेबी का फॉर्मेशन होगा। तो अगर मुझे गैमेट का फ्यूजन कराना है तो उसके पहले मुझे गैमेट बनाना पड़ेगा, सही है। अब गैमेट किसके अंदर बनता है, मेल का गैमेट मेल में बनेगा और फीमेल का गैमेट फीमेल में बनेगा, सही बात है। तो सबसे पहले मुझे मेल पार्ट पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अब मेल पार्ट के अंदर सबसे पहले स्पोर्स बनते हैं और स्पोर्स से आगे चल के गैमेट बनते हैं। मैं आप लोगों को बताऊंगा क्या होता है, ठीक है। उसके बाद सेम फीमेल पार्ट के अंदर भी फीमेल पार्ट को हम लोगों को पढ़ना है, उसके अंदर स्पोर्स का फॉर्मेशन पढ़ना है और स्पोर्स के अंदर आगे चल के क्या फॉर्म होगा, गैमेट फॉर्म होगा, ठीक है। स्पोर्स के आगे चल अंदर चले क्या फॉर्म होगा, गैमेट फॉर्म होगा। क्लियर है? फिर उसके बाद जब हमारा गैमेट फॉर्म हो जाएगा तो उसके बाद हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और मेजर टॉपिक पढ़ेंगे, that is pollination, ठीक है। पॉलिनेशन आप लोग ने सुना भी होगा इसके पहले, नहीं सुना होगा तो कोई बात नहीं, ठीक है। समझ रहा है, फ्लो समझ रहा है पूरे लेसन का। सबसे पहले हम लोग Introduction देखेंगे अपने Reproduction टॉपिक का, फिर उसके दो पार्ट हुए हैं, एक एसेक्सुअल Reproduction बहुत ही छोटा सा पार्ट है, उसके बाद सेक्सुअल Reproduction हमारा मेजर पार्ट है इस लेसन का। इस सेक्सुअल Reproduction में हम लोग सबसे पहले मेल पार्ट के बारे में डिस्कस करेंगे कि मेल पार्ट में कौन-कौन सी चीजें होती है फ्लावर के, फिर उसके अंदर कैसे स्पोर्स का फॉर्मेशन होता है, फिर उस स्पोर्स से आगे चल के कैसे गैमेट का फॉर्मेशन होता है वो देखेंगे। उसके बाद फीमेल पार्ट को हम लोग देखेंगे, ठीक है। फीमेल पार्ट के अंदर कैसे स्पोर्स का फॉर्मेशन होता है और ये स्पोर्स से आगे चले कैसे गैमेट का फॉर्मेशन होता है वो हम लोग देखने वाले हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे पॉलिनेशन, ठीक है। पॉलिनेशन, पॉलिनेशन का मतलब क्या होता है, नॉर्मल सा ही मतलब समझ लो कि जब मेल पार्ट उठ के फीमेल पार्ट की तरफ आ जाए, ठीक है, मेल पार्ट उठ के फीमेल पार्ट की तरफ आ जाए, इसको हम लोग पॉलिनेशन बोलते हैं। इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, पॉलिनेशन। इसको डीपली हम लोग पढ़ेंगे आगे चल के लेसन में। उसके बाद फर्टिलाइजेशन, ठीक है, जब मेल और फीमेल पार्ट एक साथ मिल जाएंगे तो क्या होगा, वहां पे फर्टिलाइजेशन होगा, और फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होगा, सीड फॉर्मेशन, ठीक है। सीड के साथ साथ फ्रूट का भी फॉर्मेशन होता है, तो सीड एंड फ्रूट फॉर्मेशन हम लोग ऐसा लिख सकते हैं। समझ में आ रही है बात? फिर सीड बन जाएगा, फिर उस सीड को आप वापस किसमें डाल दो, मिट्टी के अंदर डाल दो, और वहां से एक नया प्लांट ग्रो हो जाएगा। This is the normal step of Reproduction. Clear है, समझ में आ गया? सो आ जाओ थोड़ा सा हम लोग सबसे पहले Introduction देखते हैं। सो Introduction की बात करें तो हम लोग जानते हैं कि पहले Reproduction वर्ड का मतलब क्या होता है।
हम लोग बचपन से सुनते आ रहे हैं Reproduction वर्ड, ठीक है। आप में से बहुत सारे बच्चों को इसका मतलब ऑलरेडी पता भी होगा, बट जिन बच्चों को नहीं पता है उनको बता देता हूं Reproduction का मतलब क्या होता है। देखो प्रोडक्शन, प्रोडक्शन का मतलब पता है, प्रोडक्शन मतलब क्या, कोई भी चीज प्रोड्यूस करना, कोई भी चीज बनाना, सही है। और इसके आगे एक लगा हुआ है वर्ड that is री। री का मतलब होता है वापस, ठीक है। री का मतलब क्या होता है, वापस। मतलब अगर आप किसी चीज का, किसी चीज का वापस प्रोडक्शन करो, ठीक है, किसी भी चीज का वापस प्रोडक्शन करो तो उसे मैं Reproduction कह सकता हूं, सही है, Reproduction कह सकता हूं। अब इसका मतलब क्या है, सुनो ध्यान से। एक ऑर्गेनिज्म उसी ऑर्गेनिज्म की तरह एक दूसरा ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस होता है। जैसे मैन, ठीक है, इंसान है तो इंसान के बच्चे इंसान ही होते हैं, सही बात है। तो हम एक ऑर्गेनिज्म जैसा ही दूसरा ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करना, मतलब एक ही जैसा ऑर्गेनिज्म वापस प्रोड्यूस करना, एक ही जैसा ऑर्गेनिज्म वापस प्रोड्यूस करने के प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, Reproduction. क्लियर है? Reproduction का मतलब क्या हुआ कि एक ही जैसा ऑर्गेनिज्म उसी के जैसा ऑर्गेनिज्म वापस प्रोड्यूस हो गया। जैसे डॉग, अगर डॉग का जो ये होगा बच्चा आएगा वो भी क्या होगा, डॉग ही होगा, वो तो कैट नहीं हो सकती ना, सही बात है, सही है। तो इसका मतलब क्या है कि Reproduction में एक स्पीशीज के जैसा ही दूसरा स्पीशीज का फॉर्मेशन होता है और इससे जो उस स्पीशीज की लाइफ है वो कंटिन्यू रहती है। अगर एक स्पीशीज आगे चल के Reproduction नहीं करेगा तो वो तो जब उसकी डेथ हो जाएगी तो उसके बाद कोई भी स्पीशीज नहीं है उसकी ग्रो होने वाली, तो वो स्पीशीज तो वहीं पे एक्सटिंक्ट हो गई। इसलिए Reproduction एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइफ प्रोसेस है हमारे लिए, सही है, समझ में आ गया। So reproduction is very important. अब Reproduction कुछ पार्ट्स में डिवाइडेड है, Reproduction कुछ पार्ट्स में डिवाइडेड है, मेनली दो पार्ट में डिवाइडेड है, ठीक है। जो Reproduction है अपना, ये मेनली कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है, दो पार्ट में डिवाइडेड है। एक है आपका एसेक्सुअल Reproduction, ठीक है, और एक है अपना सेक्सुअल Reproduction. समझ में आ रहा है? एक है अपना एसेक्सुअल Reproduction और एक है अपना सेक्सुअल Reproduction. अब देखो एसेक्सुअल Reproduction में क्या होता है, एसेक्सुअल Reproduction में जनरली क्लोन फॉर्मेशन होता है, ठीक है। जनरली क्या फॉर्म होते हैं, क्लोन्स फॉर्म होते हैं। क्लोन मतलब क्या कि इनके जेनेटिकल मेकअप में कोई भी डिफरेंस नहीं होगा, जैसे इनके पेरेंट्स होंगे एकदम हूबहू, एकदम सेम डीएनए, एकदम सेम इनका फिजिकल स्ट्रक्चर, एकदम सेम टू सेम, हम लोग बोल सकते हैं जेरोक्स कॉपी होते हैं ये, समझ में आ रही बात। तो यहां पे क्लोन फॉर्मेशन होता है। साथ ही साथ यहां पे कोई भी आपको फर्टिलाइजेशन देखने के लिए नहीं मिलती। फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या होता है कि जब एक मेल गैमेट और एक फीमेल गैमेट आके फ्यूज हो जाए एक साथ, उसको हम लोग फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। तो फर्टिलाइजेशन कभी भी एसेक्सुअल ऑर्गेनिज्म के अंदर नहीं देखने मिलती। साथ ही साथ इनके अंदर मेनली सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं। जैसे मैं अभी आप लोग कुछ एग्जांपल देने वाला हूं बाइनरी फिजन का, ठीक है। तो एक ही एक ही ऑर्गेनिज्म है बाइनरी फिजन में, जैसे एमीबा, तो वही आगे चल के स्प्लिट हो जाएगा दो पार्ट्स में, तो वहां से क्या हो जाएंगे, दो डॉटर एमीबा फॉर्म हो जाएंगे। सो यहां पे मेनली सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं। कुछ कुछ ऐसे एक्सेप्शन है जहां पे दो पेरेंट इन्वॉल्व होकर भी, ठीक है, दो पेरेंट इन्वॉल्व होकर भी एसेक्सुअल Reproduction होती है, जैसे हनी बीज के अंदर होती है, ठीक है, हनी बीज के अंदर होता है। जब हनी बीज के अंदर मेल का फॉर्मेशन होता है ना, ठीक है, तो उस टाइम पे दो पेरेंट इन्वॉल्व होंगे, लेकिन जो मेल होता है वो एसेक्सुअल Reproduction का रिजल्ट होता है। ये कैसे होता है ये मैं आप लोग को आगे आने वाले लेक्चर्स में बताऊंगा, सही है। वैसे ही वैसे ही जो सेक्सुअल Reproduction है उसमें मेनली दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन इसमें भी एक्सेप्शन है, ठीक है। इसमें एक्सेप्शन क्या है कि कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो सिंगल पेरेंट होंगे और फिर भी वो एसेक्सुअल Reproduction करेंगे, जैसे जैसे टेप वॉर्म। आपने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में एक लेसन पढ़ा होगा, that is kingdom animalia, ठीक है। तो किंगडम एनिमेलिया में प्लेटी हेलमिन्थस में एक फाइलम था प्लेटी हेलमिन्थस, उसके अंदर एक ऑर्गेनिज्म था जिसका नाम था टेप वॉर्म। अब टेप वॉर्म हमारे बॉडी के अंदर एग्जिस्ट करता है, ठीक है, ह्यूमंस के बॉडी के अंदर रहता है और वो एक अकेला ही एग्जिस्ट करता है, सही है। तो अब अगर उसको Reproduction करना होगा तो वो क्या Reproduction ब्रेक लेके बाहर आएगा? बिल्कुल भी नहीं, वो हमारे बॉडी के अंदर ही Reproduction करता है और उसके पास मेल गैमेट भी रहते हैं और फीमेल गैमेट भी रहते हैं, मतलब एक ही बॉडी के अंदर मेल गैमेट और फीमेल गैमेट। ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम लोग क्या कहते हैं? ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनकी एक ही बॉडी के अंदर मेल गैमेट भी है और फीमेल गैमेट भी है, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम लोग कहते हैं बाइसेक्सुअल ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, बाइसेक्सुअल ऑर्गेनिज्म। समझ में आ रही है बात? बाइसेक्सुअल ऑर्गेनिज्म मतलब क्या कि एक ही बॉडी के अंदर मेल गैमेट भी प्रेजेंट होगा और उसी बॉडी पे फीमेल गैमेट भी प्रेजेंट होगा और वो दोनों ही फ्यूज होकर आपस में सेक्सुअल Reproduction करेंगे। तो यहाँ पे कितने पेरेंट इन्वॉल्व हुए? सिर्फ एक ही पेरेंट इन्वॉल्व हुआ। तो मेनली कभी-कभी कुछ एक्सेप्शन हमको ऐसे देखने मिलते हैं जहां पे एक पेरेंट इन्वॉल्व हो, लेकिन मेनली अगर बात करें, ठीक है, मैक्सिमम हम लोग बात करें तो ज्यादातर दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं सेक्सुअल Reproduction में। जैसा कि हम ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमंस में मेल अलग होता है, फीमेल अलग होता है, दोनों के गैमेट्स फॉर्म होते हैं और दोनों के गैमेट्स आगे चल के आगे चल के फ्यूज होते हैं और उसके फ्यूजन के बाद ही वहां पे क्या फॉर्म होता है, एक बेबी फॉर्म होता है। उस फ्यूजन को, ठीक है, उस फ्यूजन को हम लोग कहते हैं फर्टिलाइजेशन। उस फ्यूजन को हम लोग क्या कहते हैं? फर्टिलाइजेशन। तो हमेशा याद रखना ये बात, हमेशा याद रखना बच्चों कि जिस भी प्रोसेस में फर्टिलाइजेशन हो रही होगी, ठीक है, जिस भी प्रोसेस में फर्टिलाइजेशन हो रही होगी वही है सेक्सुअल Reproduction. सेक्सुअल Reproduction पहचानने का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे इजीएस्ट तरीका है कि फर्टिलाइजेशन देख लो। जहां पे फर्टिलाइजेशन हो रही है वो क्या है? सेक्सुअल Reproduction, और जहां पे फर्टिलाइजेशन नहीं हो रही वो क्या है? एसेक्सुअल Reproduction. समझ में आई बात? ठीक है, I hope आपको इतनी चीजें क्लियर होंगी। तो यहां पे कभी भी फर्टिलाइजेशन नहीं होती और सेक्सुअल Reproduction में हमेशा हमेशा क्या देखने मिलती है हम लोग को? फर्टिलाइजेशन देखने मिलती है। सही बात है। इसके अंदर हमेशा क्लोन फॉर्म होते हैं और इसके अंदर क्लोन फॉर्म नहीं होते, इसके अंदर दो अलग-अलग जीन का मिक्सचर आता है, तो इसके अंदर म्यूटेशन होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, जिसकी वजह से ये ऑर्गेनिजम्स है ना, इनके सर्वाइव करने के भी चांसेस ज्यादा होंगे। देखो जो भी ऑर्गेनिज्म नेचर के हिसाब से खुद को चेंज करेगा उसके सर्वाइव करने के चांसेस ज्यादा है। ये हमको किसने कहा था? ये एक बहुत ही बड़े साइंटिस्ट डार्विन ने कहा था कि अगर आप नेचर के हिसाब से खुद को चेंज करोगे, ठीक है, नेचर का एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है तो अगर आप खुद के बॉडी में चेंजेस लाओगे तो आप एक, आप सर्वाइव कर सकते हो। Only the fittest can survive, उनकी लाइन थी, सही है। तो चेंजेस लाने का कैसे ऑप्शन है? अगर मैं बात करूं एसेक्सुअल Reproduction में तो यहां पे धड़ाधड़ क्लोन पे क्लोन बने जा रहा है, एक इसका क्लोन बना, फिर दूसरा ऑर्गेनिज्म इसका क्लोन बनेगा, तो यहां पे जीन चेंज होने के तो कोई चांसेस ही नहीं है ना, बहुत ही कम ऐसा चांस होगा कहीं कहीं म्यूटेशन के थ्रू या फिर कोई यूवी लाइट लाइट पड़ गई, ऐसा कुछ हो गया जिसके वजह से कहीं चेंजेस आ गए तो आ गए, वरना इसके अंदर चांसेस बहुत ही ज्यादा कम होते हैं म्यूटेशन के। वहीं अगर मैं बात करूं एसेक्सुअल Reproduction, सॉरी सेक्सुअल Reproduction की, तो उसमें मेल गैमेट है, फीमेल गैमेट है, जब दोनों यूनाइट होते हैं ना तो एक नए नए कैरेक्टर्स फॉर्म होते हैं, वहां पे नए नए कैरेक्टर्स फॉर्म होते हैं, जिसकी वजह से वो एकदम हम जैसे हम हैं, हम अपने पप्पा मम्मी जैसे एकदम, अ, डुप्लीकेट कॉपी तो नहीं दिखते ना, हमारे अंदर भी कुछ वेरिएशन है, कुछ चेंजेस है, ठीक है। ये सारी चीजों को हम लोग डिस्कस करेंगे थर्ड लेसन में बहुत डिटेल में, ठीक है। अभी इतना समझ लो कि ये जो ऑर्गेनिजम्स है ना, इनके अंदर म्यूटेशन होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, that's why इनके सर्वाइव करने के भी चांसेस ज्यादा होते हैं। इसीलिए आज आप लोगों को देखने मिलता होगा कि नेचर में, अ, अराउंड अराउंड 70 टू 75% जितने भी हायर ऑर्गेनिजम्स हैं वो सब के सब सेक्सुअल Reproduction ही करते हैं, ताकि वो बेटर सर्वाइव कर पाए नेचर में। क्लियर है, समझ में आ गया? तो I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा Introduction किसका किसका, Reproduction का, ठीक है। Reproduction क्या होता है, Reproduction कितने टाइप्स के हैं, दो टाइप्स के हैं, एक है एसेक्सुअल Reproduction और एक है सेक्सुअल Reproduction, सही है। एसेक्सुअल Reproduction और सेक्सुअल Reproduction। एसेक्सुअल Reproduction क्या होता है, that is clone formation, और यहां पे कभी भी आपको फर्टिलाइजेशन के देखने के लिए नहीं मिलेगी। लेकिन वहीं अगर मैं बात करूं सेक्सुअल Reproduction की, तो यहां पे मेनली दो पेरेंट इन्वॉल्व होंगे, बाइसेक्सुअल्स में एक पेरेंट होता है, लेकिन मेनली कितने पेरेंट्स होंगे, दो पेरेंट इन्वॉल्व होंगे, और यहां पे क्या देखने के लिए मिलेगी, फर्टिलाइजेशन। अब देखो फर्टिलाइजेशन की बात करूं तो फर्टिलाइजेशन का मतलब मैंने अभी आप लोग क्या बताया कि एक मेल गैमेट है, एक फीमेल गैमेट है, दोनों आके फ्यूज हो गए, ठीक है, दोनों आके फ्यूज हो गए, इसको हम लोग फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। लेकिन फर्टिलाइजेशन के लिए गैमेट्स बहुत जरूरी है, ठीक है, फर्टिलाइजेशन के लिए गैमेट्स बहुत जरूरी है। तो जब भी हम सेक्सुअल Reproduction पढ़ेंगे तो फर्टिलाइजेशन से भी पहले, ठीक है, फर्टिलाइजेशन से भी पहले हम लोग गैमेट बनाना सीखेंगे बच्चों। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, गैमेट फॉर्मेशन सीखेंगे, क्योंकि जब गैमेट बनेगा, ठीक है, जब गैमेट का फॉर्मेशन होगा तभी वो आगे चल के फर्टिलाइज हो पाएगा। समझ में आ रही है बात? तो गैमेट फॉर्मेशन बहुत ज्यादा जरूरी है, और उसके बाद गैमेट फॉर्म होने के बाद वो क्या करेंगे, फर्टिलाइज करेंगे। क्लियर है, समझ में आ गया? सो I hope आपको इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी। ये बहुत ही बेसिक सा Introduction था। आज आओ बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे, that is asexual Reproduction। अब एसेक्सुअल Reproduction को हम लोग थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे, कितनी कितनी चीज दी हुई है आपकी बुक में वो भी देखेंगे। तो सबसे पहले देखो इतनी चीजें हम लोग को पढ़नी है एसेक्सुअल Reproduction में, जो कि इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन फिर भी हम लोग हर चीज को, एक एक चीज को डिटेल में पढ़ेंगे ताकि आपके दिमाग में हर एक कंसेप्ट क्लियर हो। क्लियर है? ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे। तो सबसे पहला क्या है हमारा, फ्रेगमेंटेशन। ठीक है, फ्रेगमेंटेशन का मतलब क्या होता है, देखो ध्यान से सुनो, यहां पे समझाता हूं मैं आप लोग को। That is fragmentation. ठीक है, फ्रेगमेंटेशन का मतलब क्या होता है, देखो फ्रेगमेंटेशन का बहुत ही इजी सा मतलब है। हम फ्रेगमेंट का मतलब क्या होता है, छोटे छोटे पीस। ठीक है, छोटे छोटे पीस। तो फॉर एग्जांपल एक बड़ा सा एक ऑर्गेनिज्म है जिसका नाम है स्पाइरोगायरा। स्पाइरोगायरा एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है, कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है, डबल मेम्ब्रेन होता है। आप लोग कभी अगर नदी के किनारे गए हो, ठीक है, नदी के किनारे गए हो या फिर पॉन्ड के किनारे गए हो, तो आप लोग ने एक ग्रीन ग्रीन कलर का सब्सटेंस देखा होगा जो पानी के ऊपर तैरता रहता है। देखा है, पानी के ऊपर तैरता रहता है, जिसको हम लोग शायद हिंदी में काई बोलते हैं कि इस पानी के ऊपर काई जम चुकी है। ठीक है, ग्रीन ग्रीन कलर की एक लेयर है, अगर कहीं पे कोई पानी जमा हो गया है तो उसके ऊपर वो लेयर जम जाती है। That is nothing but a spirogyra. वो क्या है हमारा स्पाइरोगायरा। समझ में आ रही है बात? अब स्पाइरोगायरा Reproduction कैसे करता है? स्पाइरोगायरा सिंपल सा, for example this is the one spirogyra. अब स्पाइरोगायरा क्या करेगा, खुद के बॉडी को छोटे छोटे पार्ट्स में, छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में डिवाइड कर लेगा। जैसे ये इतना बड़ा स्पाइरोगायरा है तो यहां से, यहां से एक फ्रेगमेंट टूटेगा, ठीक है, और यहां से एक फ्रेगमेंट टूटेगा। समझ में आ रही है बात? अब ये एक फ्रेगमेंट बन गया, ध्यान से देखो, एक फ्रेगमेंट यहां बन गया, यहां पे एक फ्रेगमेंट बन गया, ठीक है, एक फ्रेगमेंट ये वाला बन गया, that is ऐसे दिख रहा है, और एक फ्रेगमेंट ये वाला बन गया, देख रहे हो। तो इस एक स्पाइरोगायरा से टूट के, मतलब यहां से टूट के ऐसे तीन अलग अलग स्पाइरोगायरा बने। अब ये स्पाइरोगायरा अपना अपना इंडिपेंडेंट डेवलपमेंट करेंगे, ये अपना डेवलपमेंट करेगा, ये अपना डेवलपमेंट करेगा और ये वाला अपना डेवलपमेंट करेगा। समझ में आ रही बात? ये तीनों आगे चल के इंडिपेंडेंट डेवलपमेंट करेंगे और ये इसके क्या है, डॉटर्स है। सिंपल, समझ में आ गया। सो इसी चीज को हम लोग कहते हैं फ्रेगमेंटेशन, मतलब एक बॉडी छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में डिवाइड हो जाए और वो जो फ्रेगमेंट्स है ना वो आगे चल के एक नए ऑर्गेनिजम्स की तरह ग्रो होने लगे। It, it is nothing but a fragmentation. समझ में आया? ठीक है, और फ्रेगमेंटेशन हमको किसमें देखने मिलती है, स्पाइरोगायरा में। तो एग्जाम्पल्स हमेशा याद रख लेना बच्चों, एग्जाम्पल्स हमेशा याद रख लेना। क्लियर है? समझ में आ गया? ठीक है, समझ में आ गया। अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्या है, देखो हमारा स्पाइरोगायरा क्लियर हो गया। नेक्स्ट है बडिंग। ठीक है, बडिंग के बारे में देखते हैं, आखिरकार बडिंग क्या होती है। आप लोग ने एक चीज नोटिस की होगी, कभी-कभी जब आप आलू लेने गए होंगे मार्केट में या फिर कभी, अ, पापा या मम्मी कभी मार्केट से आलू लेकर आए होंगे तो उसके ऊपर छोटा सा व्हाइट कलर का आप लोग ने कुछ देखा होगा, कुछ उगा हुआ, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं आई या फिर बड। देखा है आप लोग ने? अगर ऐसा एक आलू है, तो इसके ऊपर एक ऐसा छोटा सा एक ऐसा बड ग्रो हो जाता है, ठीक है। और हमको ऐसा बोला जाता है, हमारी मम्मी हमको बोलती है, हमारे पापा हमको बोलते हैं कि अगर आप इस बड को तोड़ के या फिर आलू को काट के इस आलू को अगर आप जमीन में गाड़ दोगे तो वहां से एक नया पेड़ उग जाएगा। समझ में नहीं बात, नया एक पेड़ उग जाएगा, ऐसा बोलते हैं ना हम लोग। वैसा ही कुछ हम लोग को देखने मिलता है एक प्लांट के अंदर, ठीक है, जिसका नाम है ईस्ट। एक सेकेंड, एक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, ऑर्गेनिज्म बोल लो या प्लांट बोल लो, एक प्लांट है दैट इज ईस्ट, उसके अंदर हम लोग को देखने मिलता है। अब ईस्ट के अंदर होता क्या है, ध्यान से सुनो, ईस्ट के अंदर क्या होता है, नॉर्मल सा ईस्ट है, दिस इज योर नॉर्मल सा ईस्ट, ठीक है, नॉर्मल मस्त मौला ईस्ट। अब इसके अंदर क्या होगा, इसके बाहर वाले सरफेस पे, ठीक है, इसके बाहर वाले सरफेस पे यहां पे एक छोटा सा बड ग्रो हो जाएगा, ठीक है। क्या ग्रो हो जाएगा, जैसे आलू के ऊपर बड ग्रो हो जाता है ना, वैसे ही ईस्ट के ऊपर भी क्या हो जाएगा, एक छोटा सा बड ग्रो हो जाएगा, ठीक है। और ये बड क्या करेगा पता है, इस पेरेंट बॉडी से, this is the parent body, ये वाली जो बॉडी है it is the parent body, तो ये क्या करेगा, इस पेरेंट बॉडी से जो न्यूट्रिशन है वो लेता रहेगा, ठीक है, खींचता रहेगा, न्यूट्रिशन खींचता रहेगा और खुद को ग्रो करता रहेगा, खुद को मैच्योर करता रहेगा। और जिस टाइम पे ये बंदा है, जो छोटा वाला ईस्ट है ना, ये मैच्योर हो गया, तो ये अपनी पेरेंट की बॉडी से डिटैच हो जा, डिटैच हो जाएगा और एक नए ईस्ट की तरह ग्रो होना शुरू हो जाएगा। सही है, समझ में आया क्या बोला मैंने? और ईस्ट के अंदर हमेशा देखना, ईस्ट के अंदर मल्टीपल बडिंग फॉर्म होती है बच्चों, मतलब एक ही ईस्ट में बहुत सारे बड्स फॉर्म होते हैं, ऐसा कोई डायग्राम आपके बुक में दिया होगा, सही है। तो ईस्ट के अंदर मल्टीपल बडिंग्स फॉर्म होती है, ठीक है, इसे हम लोग चेन ऑफ बड्स कहते हैं, what we call chain of buds. Clear है, समझ में आ गई बात? तो यहां ये जो बर्ड्स है ये क्या करते हैं, देखो मैं आपको नॉर्मल समझाता हूं। फॉर एग्जांपल कि मैं एक ईस्ट हूं, ठीक है, अब मेरे बॉडी पे यहां पे एक कुछ अलग सा ग्रो हो गया, अलग सा एक आदमी ग्रो हो गया, फॉर एग्जांपल छोटा सा एकदम। अब वो क्या कर रहा है, मेरी ही बॉडी से न्यूट्रिशन ले रहा है और बड़ा होते जा रहा है, मेरी ही बॉडी से न्यूट्रिशन ले रहा है और बड़ा होते जा रहा है, जो मैं खाना खा रहा हूं वो उसको चला जा रहा है, ठीक है, वो न्यूट्रिशन ले रहा है, बड़ा होते जा रहा है। अब कुछ एक ऐसा टाइम आएगा जब वो क्या हो जाएगा, मैच्योर। अब जैसे ही वो मैच्योर हुआ, वो क्या हो जाएगा, मेरे बॉडी से डिटैच हो जाएगा और अपनी एक इंडिपेंडेंट लाइफ ग्रो करने लगेगा, वो एक अलग सा ईस्ट फॉर्म हो जाएगा। समझ में आ रही बात? तो ईस्ट ऐसे चल के रिप्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, समझ में आ रही बात? इसमें भी सिर्फ एक ही पेरेंट लगा, this is the only one parent, जो जिससे आगे चल के मल्टीपल नंबर ऑफ ईस्ट बन गया। क्लियर है, समझ में आ गया? इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, बडिंग। समझ में आ गया? चलो वेरी गुड। नेक्स्ट क्या है, आ जाओ देखते हैं। हमारा बडिंग क्लियर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है अपना spore formation. Now what is mean by spore formation?
ध्यान दो, एकदम इजी है, ठीक है, एकदम इजी है, आप लोग को एकदम इजीली हर एक चीज समझ में आ जाएगी, ठीक है। एक एग्जांपल दिया आपको क्लेमाडोमोनास का, क्लेमाडोमोनास का, ठीक है। क्लेमाडोमोनास के अंदर होता क्या है, ध्यान से सुनेंगे सारे बच्चे। एक ऐसा ऑर्गेनिज्म होता है, कुछ ऐसा सा ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है, और इसके यहाँ पे ऐसे फ्लैजेला लगी होती है, ऐसा ऑर्गेनिज्म, इसको हम लोग क्लेमाडोमोनास बोलते हैं। तो कुछ टाइम बाद क्लेमाडोमोनास को जब Reproduction करने का मन करता है तो सबसे पहले वो अपना फ्लैजेला गायब करता है, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर, इस पॉड के अंदर जो उसका बॉडी है ना, इसके अंदर ऐसे छोटे छोटे, ऐसे छोटे छोटे क्लेमाडोमोनास क्या कर लेता है, वो ग्रो कर लेता है, और इसके ऊपर क्या लग जाते हैं, ऐसे ऐसे फाइबर लग जाते हैं, फाइबर लाइक स्पोर्स लग जाते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया? ये आपके क्या है, ये छोटे छोटे स्पोर्स है, इन्हें हम लोग जू स्पोर्स कहते हैं बच्चों। इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, जू स्पोर्स। समझ में आ रही है बात? ये जो क्लेमाडोमोनास की बॉडी है, इसके अंदर, इस क्लेमाडोमोनास की बॉडी है, इसके अंदर जो छोटे छोटे स्पोर्स फॉर्म हुए ना, छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स फॉर्म हुए, इसे हम लोग क्या कहते हैं, जू स्पोर्स, ठीक है। समझो यहाँ पे एक बाहर निकाल दिया, ये जू स्पोर्स है। और इस सैक को, ये जो बड़ा सा सैक है ना, इसे हम लोग कहते हैं जू स्पोरेंजियम। सिंपल है, अगर ये जू स्पोर्स है तो जू स्पोर्स कहां रह रहे हैं, स्पोरेंजियम में। स्पोरेंजियम मतलब कहां, जहां पे स्पोर्स फॉर्म होते हैं, तो जू स्पोरेंजियम, समझा? अब ये जहां, अब ये यहां से निकलेंगे और किसी भी न्यूट्रिटिव मीडियम पे जाके पड़ेंगे और वहां से न्यूट्रिशन खा के अपना वापस क्या करेंगे, ग्रोथ शुरू कर देंगे। इसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, that is spores formation, ठीक है, समझ में आ गया। स्पोर्स फॉर्मेशन में कौन सा एग्जांपल है अपने को, क्लेमाडोमोनास। क्लेमाडोमोनास क्या करता है, खुद के बॉडी के अंदर बड़े सारे स्पोर्स फॉर्म करता है। उन स्पोर्स को हम लोग क्या कहते हैं, उन्हें हम लोग कहते हैं जू स्पोर्स, ठीक है। और जहां पे जू स्पोर्स का फॉर्मेशन हो रहा है, जहां से जू स्पोर्स निकल रहे हैं, इसे हम लोग क्या कहेंगे, जू स्पोरेंजियम। और जहां से जू स्पोर्स बन रहा है, ये जो जू स्पोरेंजियम, यही हमारा क्या है, पेरेंट बॉडी या फिर पेरेंट सेल। समझ में आ गया, ठीक है। I hope आप लोग को इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी, ठीक है, समझा। अब हमारा नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट आ जाओ देखते हैं, एक सेकंड गिर गया। नेक्स्ट is our, ये हो गया स्पोर्स फॉर्मेशन हो गया। Next is our binary fission. अब बाइनरी फिशन आप लोग ने बचपन से पढ़ा है, बाइनरी फिशन आप लोगों ने बचपन से पढ़ा है। बाइनरी फिशन, देखो फिशन का मतलब क्या होता है, ब्रेक डाउन, ठीक है। फिशन का मतलब क्या होता है नॉर्मली, ब्रेक डाउन, मतलब अगर कोई एक चीज अलग अलग छोटे छोटे पार्ट्स में टूट रही है, टूट रही है, तो वो क्या हो रहा है वहां पे, फिजन हो रहा है, ठीक है। वहां पे क्या हो रहा है, फिजन। समझ में आ रही है बात? ब्रेकडाउन उसका मतलब होता है। फ्यूजन का मतलब होता है बहुत सारी चीज आके जुड़ गई। देखो दो वर्ड्स होते हैं, एक फ्यूजन और एक फिजन। फिजन का मतलब टूटना और फ्यूजन का मतलब जुड़ना, ठीक है। अपनी इंग्लिश थोड़ी सी अच्छी कर लो। फ्यूजन का मतलब जुड़ना और फिजन का मतलब टूटना। तो यहां पे क्या है, फिजन है। फिजन मतलब ये क्या होगा, टूटेगा, सही है। यहां पे क्या होगा, टूटना, समझ में आ रही बात, कोई भी चीज टूटेगी। बाइनरी, बाइनरी का मतलब होता है दो, बाइनरी का मतलब क्या होता है, दो, मतलब एक पेरेंट बॉडी दो पार्ट में टूटने वाली है, एक पेरेंट बॉडी दो पार्ट में टूटने वाली है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, बाइनरी फिशन। क्लियर है, समझ में आ गया। अब यहां पे एग्जांपल आप लोग अमीबा का भी ले सकते हो, ठीक है, अमीबा का भी ले सकते हो, पैरामीशियम का भी ले सकते हो, ठीक है, ये एग्जांपल्स आप लोग स्टडी कर सकते हो। तो अमीबा का बॉडी जनरली ऐसी इरेगुलर सी होती है, ऐसी इरेगुलर सी अमीबा की बॉडी होती है, यहाँ पे एक सेल होता है, ठीक है। अब ये अमीबा करेगा क्या, सबसे पहले ये अपने जो न्यूक्लियस है उसको डिवाइड करेगा। तो सबसे पहले क्या होगा, इसके अंदर जो इसका न्यूक्लियस है, ऐसे ये न्यूक्लियस दो पार्ट में डिवाइड हो जाएंगे, ठीक है, इसका जो न्यूक्लियस है वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। इसको थोड़ा सा पीछे बना लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, इसका जो न्यूक्लियस है ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया। अब जैसे ही इसका दो न्यूक्लियस दो पार्ट में डिवाइड होगा, इसका जो ये जो साइटोप्लाज्म वाला रीजन है, ठीक है, जो कि बड़ा ही इरेगुलर होता है, ये भी आगे चल के ऐसे डिवाइड होने लगेगा, ठीक है, ये भी आगे चल के डिवाइड होने लगेगा। एक न्यूक्लियस यहां पे चला गया, एक न्यूक्लियस यहां पे चला गया, क्लियर है। उसके बाद नेक्स्ट ये आगे चल के दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। यहां पे देखो एक एमीबा यहां आ गया और एक एमीबा यहां आ गया, क्लियर है, समझ में आया। तो एक आपका नॉर्मल पेरेंट सेल था, this is your parent cell, this is your parent cell. अब ये पेरेंट सेल आगे चल के सबसे पहले क्या हुआ, न्यूक्लियस का डिवीजन हुआ। एक न्यूक्लियस था, ये न्यूक्लियस आगे चल के दो पार्ट में डिवाइड हुआ और ये दो पार्ट, अब न्यूक्लियस पीछे पीछे जाने लगा और ये अमीबा आगे चल के वापस अपना साइटोप्लाज्म दो पार्ट में डिवाइड कर लिया। तो एक अमीबा दो पार्ट में डिवाइड हुआ, डिवीजन मतलब एक अमीबा दो पार्ट में क्या हो गया, टूट गया। तो यहां पे क्या हुआ, बाइनरी फिशन। क्लियर है। इसमें अमीबा का भी एग्जांपल लिख सकते हो और पैरामीशियम का भी एग्जांपल लिख सकते हो। क्लियर है, समझ में आ गया। नेक्स्ट क्या है, यह हो गया अपना। नेक्स्ट क्या है, next is the gemmule formation. Next is the gemmule formation. अब याद करो आप लोगों ने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में एक लेसन पढ़ा है, दैट इज किंगडम एनिमेलिया, ठीक है। किंगडम एनिमेलिया के टोटल अंदर आप लोग ने ग्यारह फाइलम पढ़े थे, सही है। मैंने भी आप, मैंने आप लोगों को लेसन पढ़ाया था यहाँ पे JR Tutorials वाले चैनल पे, सही है। तो उसके अंदर जो सबसे पहला फाइलम था कौन सा था, याद करो। जब तक मैं लिख रहा हूं तब तक आपको याद हो जाना चाहिए। कमेंट सेक्शन में बताओ एक बार, जो सबसे पहला फाइलम था दैट इज पोरीफेरा, याद है पोरीफेरा। इसको हम लोग स्पॉन्जेस भी बोलते हैं, इसे हम लोग स्पॉन्जेस भी बोलते हैं, ठीक है। तो स्पॉन्जेस के अंदर क्या होता है, देखिए इनकी इनकी बॉडी कैसी होती है, याद करो, कुछ ऐसे मटके की शेप की बॉडी होती है, मतलब ऊपर एक बड़ा सा छेद होता है और यहाँ पे कुछ ऐसी सी बॉडी होती है, सही है। और ये ऐसे जमीन से स्टिक होते हैं, जमीन से क्या होते हैं, स्टिक होते हैं। उसके बाद इनके यहाँ पे ऐसे छोटे छोटे होल्स प्रेजेंट होते हैं, जिसे हम लोग ऑस्टिया कहते थे, याद आया। इन छोटे छोटे होल्स को हम लोग क्या कहते थे, ऑस्टिया कहते थे। इस छोटे छोटे होल्स को ऑस्टिया और ये जो ऊपर बड़ा वाला होल है इसे हम लोग क्या कहते थे, ऑस्क्यूलम। सही बात है, ठीक है, ऑस्ट्रिया और ऑस्क्यूलम। अब क्या करना है, देखो ध्यान से, अगर मैं, ठीक है, अगर मैं इन स्पोर्ट्स को, अब ये मटके शेप का है, मटके को इमेजिन करो, एक मटके को इमेजिन करो, तो अगर उस मटके को मैं ऐसे बीच से कट कर दूं, ऐसे फॉर एग्जांपल ये मटका, इसको अगर मैं ऐसे बीच से कट कर दूं तो मुझे क्या देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे एक सेक्शन बनाते हैं ट्रांसवर्स कट, कट का, तो यहाँ पे मुझे एक ऐसी वॉल देखने के लिए मिलेगी, सही है, मुझे एक ऐसी वॉल देखने के लिए मिलेगी जो कि एक ऐसा कट है। समझ में आ रही है बात? एक ऐसा आपका वॉल था, एक ऐसा आपका गोला सा मटका था, उसको मैंने ऐसे बीच से कट कर दिया, सही है। तो एक मुझे यहाँ पे वॉल देखने के लिए मिली और ये क्या है आपका वो गोला वाला पार्ट, सही है, इसका आधा पार्ट यहां से, इसको मैंने ऐसे कट कर दिया, सही है। तो जब भी आप किसी भी, अ, स्पॉन्जेस को ऐसे कट करोगे ना, तो इसके वॉल्स के बीच में, ठीक है, इसके वॉल्स के बीच में आपको छोटे से, आपको छोटा सा बर्ड देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। यहां पे आपको एक छोटा सा बर्ड देखने के लिए मिलेगा। कहां देखने के लिए मिलेगा ये? इन वॉल्स के अंदर। ये जो वॉल्स है ना ऑस्ट्रिया के, या फिर सॉरी इस, अ, स्पॉन्ज के, इस वॉल्स के अंदर आपको छोटा सा बर्ड देखने के लिए मिलता है। इस बर्ड को हम लोग कहते हैं जिम्यूल। इस बर्ड को हम लोग क्या कहते हैं? जिम्यूल। अब आगे चल के जब ये आपका स्पॉन्ज डेड हो जाएगा, मर जाएगा, तो ये जिम्यूल इसके अंदर से निकलेगा और इससे आगे चल के एक नया स्पॉन्ज का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। तो जब जिम्यूल फॉर्म हो जाता है तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? That is gemmule formation. क्या कहते हैं हम लोग? जिम्यूल फॉर्मेशन। क्लियर है? क्लियर है, समझ में आ गया? सो I hope आपको ये वाला टॉपिक भी समझ में आ गया। सो आपके बाइनरी फिजन भी क्लियर हो गया और जिम्यूल फॉर्मेशन भी क्लियर हो गया। ये सारे के सारे टॉपिक आपके क्लियर हो गए जो किसके अंदर आते हैं, that is asexual by asexual Reproduction के अंदर, ठीक है, समझ में आ गया। I hope आप लोग को इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, ठीक है, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है that is, अच्छा हाँ, एक और टॉपिक है that is vegetative Reproduction. अब वेजिटेटिव Reproduction क्या होता है, ध्यान से सुनेंगे। वेजिटेटिव Reproduction एकदम सिंपल सा मीनिंग है। अगर आप सीड की बजाय किसी दूसरे वेजिटेटिव पार्ट से, ठीक है, सीड की बजाय अगर आप किसी दूसरे वेजिटेटिव पार्ट से एक प्लांट को ग्रो कर दे तो उसे हम लोग कहते हैं वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। जैसे आप लोग को मैं एग्जांपल देता हूं, हमारे घर में अगर कहीं रोज का फ्लावर होता है, ठीक है, गुलाब का फ्लावर होता है या फिर हिबिस्कस का फ्लावर होता है, अड़हुल का, ठीक है, तो हमारे मम्मी पापा क्या करते हैं कि उस रोज के फ्लावर की एक डंडी कट करते हैं, ठीक है, एक डंडी, एक स्टेम कट करते हैं और उसको लेके आके हमारे इधर उसको मिट्टी के अंदर गाड़ देते हैं। और आप कुछ टाइम बाद उसके अंदर क्या देखने मिलता है कि उस डंडी से एक नया रोज का फ्लावर बन गया, एक नया रोज निकल गया। सही बात है। तो यहाँ पे मुझे सीड की जरूरत पड़ी क्या? बिल्कुल भी नहीं। मैं किसी दूसरे पार्ट से, मतलब उस प्लांट के किसी दूसरे पार्ट से, किसी वेजिटेटिव पार्ट से एक नया प्लांट ग्रो कर सकता हूं। इस चीज को हम लोग क्या कहते हैं? That is vegetative Reproduction. Clear है? जैसे ब्रायोफाइटा होते हैं, तो ब्रायोफाइटा का जो लीफ होता है ना, पत्ते, ठीक है, उन पत्तों के ऊपर से भी एक नया ऑर्गेनिज्म फॉर्म हो सकता है। फिर जैसा शुगर केन होता है, शुगर केन आप लोग देखा होगा, ऐसे बड़ी सी डंडी होती है, और उसके बीच में ऐसे नोट्स लगे होते हैं, ठीक है, ऐसे बीच में बड़े से नोट्स लगे होते हैं। अगर आप इन नोट्स को, अगर आप शुगर केन को यहाँ से नोट से कट कर दो, यहाँ से नोट से, ठीक है, इस नोट से कट कर दो और इस नोट को, इस छोटे से नोट्स को जाके गाड़ दो जमीन में, तो यहाँ से एक नया शुगर केन भी उग जाएगा। समझ में आ रही बात? इस चीज को हम लोग क्या कहते हैं, that is vegetative propagation, ठीक है। इस चीज को हम लोग क्या कहते हैं, वेजिटेटिव प्रोपगेशन। अब वेजिटेटिव प्रोपगेशन में सबसे पहली चीज है कटिंग, ठीक है। कटिंग, कटिंग का वही सेम एग्जांपल है, that is रोज वाला। रोज का फ्लावर लो, ठीक है, उसका एक स्टेम लो, उसको कट करो और उसको लेके जाके स्टेम को अपने इधर गाड़ दो, ठीक है। और उससे आप कुछ टाइम बाद क्या देखोगे, एक दो दिन में ये जो स्टेम है इससे क्या निकलने लगेगा, एक नया रोज निकलने लगेगा। समझ रही है बात, समझ में आ रही बात? तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, कटिंग। ये सेम चीज हिबिस्कस में भी फॉलो होती है, आप हिबिस्कस में भी सेम चीज कर सकते हो, ठीक है, समझ में आ रही है बात। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा ग्राफ्टिंग। देखो अब ग्राफ्टिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। ग्राफ्टिंग क्या होता है, देखो ग्राफ्टिंग से आप आ, हम ऐसा बोल सकता हूं कि आप अनियन और टोमेटो एक ही पेड़ पे उगा सकते हो, ठीक है। अब आप सोच रहे हो कि सर आप क्या बोल रहे हो, आप एक ही पेड़ के ऊपर, एक ही पेड़ के ऊपर टमाटर भी उगा सकते हो और अनियन भी उगा सकते हो, ऐसा कैसे हो सकता है? देखो ध्यान से, फॉर एग्जाम्पल ये एक अनियन का पेड़ है, अनियन जो है वैसे रूट्स, उसके रूट्स ऐसे निकले रहते हैं, ठीक है, ऐसे रूट्स निकले रहते हैं। ये आपका सॉइल लेवल है, this is your soil level, ठीक है। तो अनियंस कहां लगे रहेंगे, इस रूट्स के नीचे लगे रहेंगे, यहाँ पे, यहाँ कहीं लगे रहेंगे, यहाँ पे कहीं अनियन लगे रहेंगे, ठीक है, यहाँ पे अनियंस लगे हुए बहुत सारे, बहुत सारे, ठीक है, यहाँ पे अनियंस लगे हुए। और आपके जो टोमेटो है, जो आपके टमाटर है, वो कहाँ लगेंगे, वो आपके सॉइल के ऊपर लगते हैं, ठीक है, सॉइल के ऐसे ऊपर लगते हैं ना, यहाँ पे ऐसे ऐसे प्लांट रहेगा और यहाँ पे आपके क्या लगेंगे, that is red colour के ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल टमाटर लगते हैं। अब साइंटिस्टों ने क्या किया, देखो साइंटिस्टों ने एक बहुत ही अच्छी चीज की, वो क्या कर सकते हैं हम लोग पता है, हम लोग इस प्लांट को, ठीक है, इस प्लांट को कुछ ऐसा कट कर सकते हैं, कुछ ऐसा कट कर सकते हैं, ठीक है, कुछ ऐसा कट कर सकते हैं और इस प्लांट के ऊपर इस वाले प्लांट को, इस प्लांट की एक स्टेम को लाके जोड़ सकते हैं। मतलब मैंने क्या किया, मैंने सिंपल सा क्या किया, इस प्लांट को कुछ ऐसा कट किया, ठीक है, इस प्लांट को कुछ ऐसा सिलेंडर सा कट किया, ठीक है, और सेम टू सेम ऐसा ही कट मैंने इसके प्लांट में मारा। फॉर एग्जांपल ये जो टमाटर का पेड़ है ना, इसका भी ऐसा एक ये था, स्टेम था, ठीक है, इस स्टेम में भी मैंने ऐसा सिंपल सा ऐसा कट मार दिया। अब इसको उठा के, इस चीज को उठा के मैंने कहां रख दिया, इस प्लांट के ऊपर रख दिया, इस प्लांट के ऊपर, दिख रहा है, और इसको मैंने टाइटली रस्सी से बांध दिया।
टाइटली रस्सी से बांध दिया, ठीक है। टाइटली इसको क्या किया मैंने, रस्सी से बांध दिया। अब कुछ दिन बाद आप देखोगे कि इस प्लांट के रूट इसको भी पानी देंगे और ये वाला जो पार्ट है ये भी बढ़ेगा। मतलब इससे अगर आप कोई ब्रांचेस कनेक्ट करोगे, यहां से अगर कोई ब्रांचेस कनेक्ट करोगे, कनेक्ट क्या मतलब इसके अंदर से नई नई ब्रांचेस निकलने लगेंगी, और अगर ये टमाटो का फ्लावर है तो इसके ऊपर टमाटर भी उगेंगे। समझ में आ रही बात? इसके ऊपर टमाटर भी उगेंगे। मतलब एक ही प्लांट के ऊपर आप टमाटर भी उगा सकते हो और इसी के ऊपर अनियन भी उगा सकते हो, because of this method. This method is known as grafting. Clear है? समझ में आ गया? I hope आप लोग को ये चीजें समझ में आ गई होंगी। आ जाओ नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। नेक्स्ट है अपन अपना that is sexual reproduction in plant. अपना एसेक्सुअल Reproduction पूरा का पूरा क्या हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा सेक्सुअल Reproduction. अब देखो पूरा का पूरा जो लेसन है वो मेनली सेक्सुअल Reproduction के ऊपर ही बेस्ड है, ठीक है, मेनली सेक्सुअल Reproduction के ऊपर ही बेस्ड है। तो सेक्सुअल Reproduction आखिरकार प्लांट में होती कहां है? जितने भी हायर प्लांट्स है, ठीक है, जितने भी हायर प्लांट्स है, फ्लावरिंग प्लांट्स है, उनके अंदर आप लोगों को सेक्सुअल Reproduction देखने मिलती है, ठीक है। तो सेक्सुअल Reproduction हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना, सेक्सुअल Reproduction होती है फ्लावर्स में। कहां पे होती है? फ्लावर्स में, ठीक है। फ्लावर्स के अंदर ही मेल पार्ट भी होगा और फ्लावर्स के अंदर ही फीमेल पार्ट भी होगा। तो मैं आपको एक फ्लावर बना के दिखाता हूं। इस फ्लावर के अंदर आप लोगों को हर एक चीज दिखा के दिखाता हूं, कौन सा मेल पार्ट है, कौन सा फीमेल पार्ट है, ताकि आपको हर एक चीज क्लियर होगा। तो आने वाले जो, आने वाले जो टाइम है उसमें जो फ्लावर का डायग्राम बनाने वाला हूं एकदम ध्यान से देखना और अपनी बुक में उसको जरूर से बनाना दो तीन बार, ताकि आपको हर एक डायग्राम क्लियर हो जाए, ठीक है। तो समझो, ध्यान से सुनो। यहां से एक ऐसी डंडी निकली रहती है जो किससे कनेक्टेड है, यहां से स्टेम से कनेक्टेड है। तो यहां से कोई स्टेम आया है, उससे ये डंडी कनेक्टेड है, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं पेडिकल। इस डंडी को क्या कहते हैं हम लोग? पेडिकल, सही है। इसे हम लोग क्या कहते हैं? पेडिकल। फिर इस डंडी से यहां से एक बड़ा सा ऐसा ग्रीन कलर का पार्ट प्रेजेंट होता है, ठीक है, ऐसा ग्रीन कलर का पार्ट प्रेजेंट होता है। इसके ऊपर ही आपका पूरा का पूरा फ्लावर रखा हुआ है, ठीक है। इसे हम लोग कहते हैं थैलेमस। अब मैं ये जो फ्लावर बना रहा हूं ये एक बाइसेक्सुअल फ्लावर है, मतलब इसी के अंदर मैं मेल पार्ट भी दिखाऊंगा और इसी के अंदर मैं फीमेल पार्ट भी दिखाऊंगा। तो एक बाइसेक्सुअल फ्लावर बनाने का कोशिश कर रहा हूं। समझ में आ रही है बात? समझ में आ रही है बात? देखो ये आपका हो गया थैलेमस, जिस थैलेमस के ऊपर आपको ऊपर आपका पूरा का पूरा फ्लावर रखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद इस यहाँ पे कुछ ग्रीन ग्रीन कलर के छोटे छोटे पत्ते ऐसे रखे, ऐसे पड़े रहते हैं, देखा आप लोगों ने? ग्रीन ग्रीन कलर के ऐसे छोटे छोटे पत्ते पड़े रहते हैं। ये पत्ते क्या करते हैं पता है? जब ये फ्लावर कली रहेगा, मतलब कली मतलब पूरा फूला नहीं रहेगा, तो ये फ्लावर, ये जो ग्रीन वाले पत्ते ये इसको ऐसे ढक के रखे रहते हैं, इसको ऐसे करके ढक के रखे रहते हैं, सही है। इनको हम लोग क्या कहते हैं? इन्हें हम लोग कहते हैं सेपल्स, ठीक है। सिंगुलर में इसे हम लोग सेपल्स कहेंगे और अगर प्लूरल की बात करें तो इसे हम लोग कहेंगे कैलिक्स। समझ में आ रही है बात? This is the calyx और नॉर्मली नोन एज सेपल। अब इसके ऊपर बहुत ही कलर्ड कलर्ड पत्ते लगे हुए थे, यहाँ पे कुछ कलरफुल पत्ते लगे हुए, ऐसे करके कुछ कलरफुल पत्ते लगे हुए हैं जो आपके फ्लावर को एक कलर देते हैं। जैसे रोज का फ्लावर है, हिबिस्कस का फ्लावर है, तो उसके ऊपर ऐसे कलर कलर रेड कलर के पत्ते लगे रहते हैं। इन्हें हम लोग कहते हैं पेटल्स। क्या कहते हैं? पेटल्स। सिंगुलरली पेटल्स। अगर पूरे ग्रुप की बात करें तो इसे हम लोग कहेंगे कोरोला। समझ में आ गया? तो कैलिक्स समझ में आ गया, कोरोला समझ में आ गया, ठीक है। These are the accessory flower whorls, पढ़ा होगा आप लोग ने टेंथ स्टैंडर्ड में। अब इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, देखो यहां पे आपका फीमेल पार्ट प्रेजेंट है, ठीक है। फीमेल पार्ट कुछ ऐसे मटके की शेप का, ये डायग्राम आपको पता होना चाहिए क्योंकि पूरे लेसन में बहुत काम आने वाला है। सो कुछ ऐसे मटके की शेप का ये आपका फीमेल पार्ट प्रेजेंट होता है, ठीक है। इस फीमेल पार्ट के अलग अलग पार्ट्स हैं, ध्यान से सुनो। ये जो ऊपर वाला पार्ट है ना, ये थोड़ा स्टिकी स्टिकी होता है, मतलब इसके ऊपर अगर आप हाथ रखोगे तो थोड़ा आपको चिपचिपा सा लगेगा। ये वाला जो पार्ट है, इसीलिए इसका नाम है that is stigma. What the name, इसका नाम क्या है? That is stigma. उसके बाद ये जो देख रहे हो पतली सी रीजन है जो स्टाइल मार रहा है, ठीक है, ये वाला रीजन को हम लोग क्या कहते हैं? स्टाइल, समझा। और ये जो मटका सा शेप है, बड़ा सा शेप है, इसे हम लोग क्या कहते हैं? That is ovary. समझ में आई बात? तो ऊपर वाला स्टिग्मा, नीचे वाला स्टाइल, और ये क्या है आपका ओवरी, ठीक है। ये क्या है आपकी ओवरी। क्लियर है? ओ नो नो नो, ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गया यहां तक। और इन्हीं तीनों को मिला के, मतलब इसी पूरे स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहेंगे, अगर इन तीनों को मिला दिए पूरे स्ट्रक्चर को, तो इसे हम लोग कहेंगे कार्पेल, ठीक है। इस पूरे स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहेंगे? कार्पेल, या फिर आप इसे पिस्टल भी कह सकते हो, ठीक है, आप इसे पिस्टल भी कह सकते हो या फिर इसे कार्पेल भी कह सकते हो, सही है। तो ये हो गया आपका फीमेल पार्ट, जो कार्पेल होता है it is the female part, और इसी को ही हम लोग जिम्नोस्पर्म बोलते हैं, ठीक है, सॉरी गाइनोस्पर्म बोलते हैं। समझ में आ रही है बात? समझ में आ रही है बात? और इसके बाद यहां पे साइड साइड में, साइड साइड में से पतली पतली ऐसी डंडी लगी है, साइड साइड में से पतली पतली क्या लगी हुई है? डंडी लगी हुई है। इसे हम लोग कहते हैं स्टेमन। इस पूरे डंडी को अपन क्या कहते हैं? स्टेमन। चलो मैं आप लोग को एक एक पार्ट के थ्रू समझा देता हूं, इसको मैं मिटा देता हूं। इसमें ये जो ऊपर वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट दिख रहा है, इस पार्ट को हम लोग कहते हैं एंथर, ठीक है। इस वाले पार्ट को हम क्या कहते हैं? एंथर। और इसका जो ये डंडी दिख रहा है, जो डंडी कनेक्ट कर रही है ना इसको अपना थैलेमस से, इस डंडी को अपन कहते हैं फिलामेंट। क्या कहते हैं इसे हम लोग? फिलामेंट। और इन दोनों को मिला के, मतलब इस पूरे स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं? स्टेमन। एक सिंगुलर को स्टेमन और पूरे मल्टीपल की बात करें तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? That is angiosperm. Clear है? समझ में आ गया? इस इतना समझ में आ गया? या और जो आपका स्टेमन है, it is the male part of the flower.
ठीक है, it is the male part of the flower. समझ में आ गया? तो ये एक बाइसेक्सुअल फ्लावर है। बाइसेक्सुअल फ्लावर के अंदर मतलब क्या है, मेल पार्ट भी प्रेजेंट है और फीमेल पार्ट भी प्रेजेंट है। अब देखो फीमेल पार्ट में एक चीज बनाना, बना देता हूं। इसके अंदर, इस ओवरी के अंदर, ये जो ओवरी है ना, इस ओवरी के अंदर एक छोटा सा पार्ट प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो दूसरे कलर से बनाते हैं, व्हाइट कलर से। इसके अंदर एक ऐसा छोटा सा पार्ट प्रेजेंट होता है, इसे हम लोग कहते हैं ओव्यूल, ठीक है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, ओव्यूल, ठीक है। और ये ओव्यूल ऐसे कनेक्टेड होता है यहां से, ऐसे बड़े सा एक रीजन होता है, उसके ऊपर क्या, उसके ऊपर एक डंडी लगी हुई रहती है और इस डंडी से वो कनेक्टेड होता है। ये जो बड़ी सी रीजन है, ये जो बड़ा सा रीजन है जिसके ऊपर रखा हुआ है ये डंडी, इसे हम लोग कहते हैं दैट इज प्लेसेंटा। क्या कहते हैं, प्लेसेंटा। और ये जो डंडी है, ये जो डंडी है, इस डंडी को हम लोग कहते हैं that is funicle. I know कुछ थोड़ा सा बहुत ज्यादा मेसी हो गया है, बहुत ज्यादा मैंने खिचपिच मचा दिया है, लेकिन जैसे जैसे मैंने बताया है एक बार वापस वीडियो रिवाइंड करके देखो, आपको हर एक नाम क्लियरली समझ में आएंगे, ठीक है। सो ये डायग्राम को एक बार स्क्रीनशॉट जरूर से ले लेना और अपने बुक में जरूर से इसको बनाना, तीन चार बार जरूर से प्रैक्टिस करना, क्योंकि अगर आपको ये डायग्राम आ गया, अगर आपको ये डायग्राम आ गया तो पूरा का पूरा लेसन आप लोग के लिए बहुत ही ज्यादा इजी हो जाएगा। ले लिया स्क्रीनशॉट, ठीक है। सो बहुत अच्छा किया आप लोग ने। So this is just introductory lecture. इसमें हम, मैंने आपको बहुत सारे Introduction दिए, ठीक है। मैंने आप लोगों को बताया कि एसेक्सुअल Reproduction क्या होता है, पहले तो मैंने ओवरव्यू की बात की, फिर एसेक्सुअल Reproduction क्या होता है, फिर सेक्सुअल Reproduction क्या होता है। सेक्सुअल Reproduction में हम लोगों ने इतनी सारी बात की फ्लावर्स की, और एसेक्सुअल Reproduction में हम लोग ने बहुत सारी बात की, जैसे फ्रेगमेंटेशन की, फिर बडिंग की, फिर बाइनरी फिजन की, जेम्यूल फॉर्मेशन की, स्पोर्स फॉर्मेशन की, ऐसे बहुत सारी वहां पे भी हम लोग ने बातें कर ली हैं। तो नेक्स्ट जो, अ, लेसन, जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें हम लोग मेजरली गैमेट्स बनाना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। गैमेट्स कैसे बनते हैं वो हम लोग देखेंगे, मेल गैमेट बनाएंगे, फीमेल गैमेट बनाएंगे, और ये फ्लावर का स्ट्रक्चर जरूर से, वापस मैं बोल रहा हूं, जरूर से एक बार, अ, बुक में बना लेना, एक हर एक चीज जितनी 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 मैंने मार्क किए उसे एक बार याद करने की कोशिश जरूर से करना। क्लियर है, समझ में आ गया? तो आज का लेक्चर हम लोग यहीं पे खत्म करते हैं। आई होप आपको नई नई चीजें सीखने के लिए मिली होंगी, आपको बहुत मजा आया होगा आज का लेक्चर देख के, ठीक है। सो अपने सारे दोस्तों तक, सारे दोस्तों तक क्या करना है आपको, इस लेक्चर का लिंक शेयर करना है और सबको बताना है कि JR College के ऊपर हमारा एक नया बैच शुरू हो गया है। ऑलरेडी एक साल, अ, लास्ट ईयर मैंने JR Tutorials में पूरा का पूरा बैच पढ़ाया था, शायद लास्ट वाला लेसन नहीं पढ़ाया था, लेकिन बाकी के सारे 14 लेसन मैंने पढ़ा रखे हैं उसके ऊपर। तो अगर आपको आगे के लेसन भी पढ़ने हैं, आगे के लेक्चर भी देखने हैं, तो आप JR Tutorials के ऊपर जाके प्लेलिस्ट में पढ़ सकते हो। लेकिन अगर आपको कंटिन्यू फ्रेश लेक्चर्स भी देखने हैं, तो वो भी आप जरूर से देखो इस चैनल के ऊपर, और साथ ही साथ नए-नए वीडियो रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी आने वाले हैं। क्लियर है, समझ में आ गया? सो, अ, अभी के लिए इतना ही, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए एकदम पढ़ते रहिए, कीप स्टडिंग।